नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। हम बात करेंगे आज मुख्यमंत्री के संदर्भ में। मुख्यमंत्री के संदर्भ में कुछ बातों को देखते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मुख्यमंत्री के संदर्भ में देखते हैं। ये राजस्थान मुख्यमंत्री के स्पेशल उसके संदर्भ में रहेगा वीडियो। सबसे पहले देखते हैं, इससे पहले आपसे निवेदन, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। मुख्यमंत्री की शक्तियाँ एवं कार्य देखते हैं। मुख्यमंत्री की शक्तियाँ एवं कार्य, तो मंत्रियों को पद से हटाने के संबंध में शक्ति वो देखते हैं। संविधान के अंतर्गत राज्य सरकार के मंत्री जो है राज्यपाल के पश्चात पर्यंत पर अपने पद पर बने रहते हैं, किंतु वास्तव में जो है मंत्री को अपने पद पर बना रहना मुख्यमंत्री की इच्छा पर निर्भर करता है। राज्यपाल के पश्चात पर्यंत मंत्री पर जो बने रह सकते हैं अपने पद पर, लेकिन जो वास्तविक जो बात है वो मुख्यमंत्री की इच्छा पर निर्भर करता है। उसकी इच्छा के विरुद्ध कोई व्यक्ति मंत्रिपरिषद में नहीं रह सकता। यदि कोई मुख्यमंत्री के कहे अनुसार त्यागपत्र ना दे तो वो राज्यपाल को परामर्श देकर उसे बर्खास्त करवा सकता है। ठीक है। मंत्रिपरिषद के विभागों के बंटवारे संबंधी शक्ति ये देखें। मुख्यमंत्री द्वारा जो है मंत्रियों के विभागों का बंटवारा किया जाता है। मुख्यमंत्री द्वारा किसी भी मंत्री को कोई भी विभाग सौंपा जा सकता है। सामान्यतः जो मंत्रिपरिषद में तीन श्रेणी के मंत्री होते हैं, कैबिनेट मंत्री होते हैं, राज्य मंत्री होते हैं, उपमंत्री होते हैं, तीन श्रेणी होती है। ये मुख्यमंत्री पर निर्भर करता है कि वो किसे कैबिनेट मंत्री, किसे राज्य मंत्री या किसे उपमंत्री बनाए। लेकिन इसके संदर्भ में मुख्यमंत्री जो है नेताओं की वरिष्ठता, प्रभाव एवं जन आधार का ध्यान रखता है। आमतौर पर वरिष्ठ एवं प्रभावशाली नेताओं को कैबिनेट मंत्री बनाया जाता है तथा उनकी तुलना में कनिष्ठ एवं कम प्रभावशाली नेताओं को राज्य मंत्री एवं उपमंत्री बनाया जाता है। अब मंत्रिपरिषद की अध्यक्षता का कार्य देखें। मुख्यमंत्री के द्वारा मंत्रिपरिषद की अध्यक्षता की जाती है। मुख्यमंत्री के द्वारा ही इस बात का निर्णय लिया जाता है कि मंत्रिपरिषद की बैठक कब होगी, कहाँ होगी और उसमें किस विषय पर विचार किया जाएगा। यद्यपि मंत्रिपरिषद के भीतर सभी निर्णय जो है प्राय बहुमत से होते हैं, लेकिन कभी ऐसा निर्णय नहीं लिया जाता जिसमें मुख्यमंत्री की सहमति प्राप्त न हो। राज्यपाल वो मंत्रिपरिषद के बीच संवाद का पुल एक जो होता है मुख्यमंत्री होता है। राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच जो संवाद का पुल होता है, सेतु जो होता है वो मुख्यमंत्री होता है। देखें, राज्यपाल एवं मंत्रिपरिषद के बीच संवाद की जो है प्रमुख कड़ी मुख्यमंत्री होता है। और अनुच्छेद आर्टिकल 167 के तहत प्रत्येक राज्य के मुख्यमंत्री का ये कर्तव्य होगा। क्या होगा कर्तव्य? कि राज्य के कार्यों के प्रशासन संबंधी मंत्रिपरिषद के सभी निश्चय जो और विधान विषयक प्रस्तावनाएं राज्यपाल की, राज्यपाल को क्या करें, संसूचित करें। राज्य के कार्यों के प्रशासन संबंधी मंत्रिपरिषद के सभी निश्चय और विधान विषयक जो है प्रस्तावनाएं राज्यपाल को संसूचित करें। राज्य के कार्यों के प्रशासन संबंधी और विधान विषयक प्रस्तावनाओं संबंधी जो जान।
जानकारी राज्य ने उस पर विचार नहीं किया तो राज्यपाल द्वारा अपेक्षा किए जाने पर मुख्यमंत्री इस विषय को परिषद के समक्ष महाधिवक्ता, वो महाधिवक्ता राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों, राज्य निर्वाचन आयुक्त आदि की नियुक्ति के संबंध में जो राज्यपाल को क्या देता है, सलाह देता है। राज्यपाल के मुख्य सलाहकार की भूमिका, राज्यपाल के जो मुख्य सलाहकार की भूमिका देखें, मुख्यमंत्री राज्यपाल के मुख्य सलाहकार की भूमिका निभाता है। वो प्रशासन की प्रत्येक समस्या पर राज्यपाल से परामर्श करता है। संवैधानिक तौर पर मुख्यमंत्री के परामर्श को मानना अथवा न मानना राज्यपाल की इच्छा पर निर्भर करता है। परामर्श जरूर देता है, माने ना माने राज्यपाल पर निर्भर करता है। राज्य विधानमंडल से संबंधित शक्ति, जब मुख्यमंत्री को सदन में बहुमत प्राप्त न रहे तब वो निम्नलिखित कदम उठा सकता है। वो त्याग पत्र दे सकता है, पहली बात। द्वितीय, वो राज्य, सेकंड बात क्या, वो राज्यपाल को परामर्श देकर सदन का विघटन करा सकते हैं। कभी कभार बहुमत खो देने वाले मुख्यमंत्री की सलाह को राज्यपाल के द्वारा नहीं माना जाता है तथा नई सरकार बनाने का प्रयास किया जाता है। जब बहुमत प्राप्त मुख्यमंत्री राज्यपाल से विधानसभा का विघटन कर नए चुनाव कराने की सिफारिश करता है तो राज्यपाल उस सिफारिश को मानना पड़ता है राज्यपाल को। राज्यपाल को विधानसभा का सत्र बुलाने एवं उसे स्थगित करने के संबंध में सलाह देता है। बुलाने और स्थगन के 174 आर्टिकल के तहत आता है, 174, ठीक है। किसी भी समय राज्यपाल को विधानसभा विघटित करने की सिफारिश कर सकता है। मुख्यमंत्री जो किसी भी समय राज्यपाल को विधानसभा विघटित करने की सिफारिश कर सकता है। सरकारी नीतियों की घोषणा करता है, मुख्यमंत्री करता है। अन्य शक्तियां कुछ और देखें, वो नीति आयोग की शासी परिषद यानी गवर्निंग जो काउंसिल है का सदस्य होता है एवं राज्य सरकार का क्या होता है, प्रमुख प्रवक्ता होता है। आपातकाल की स्थिति में राजनीतिक स्तर पर वो मुख्य प्रबंधक होता है, ठीक है, राजनीतिक स्तर पर। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री सलाहकार परिषद का अध्यक्ष होता है एवं राज्य की समस्याओं का क्या कहता है, राजनीतिक प्रमुख होता है, राजनीतिक प्रमुख होता है। मुख्यमंत्री की स्थिति देखें क्या है, राज्य सरकार में मुख्यमंत्री की स्थिति उसी प्रकार की होती है जैसे केंद्र में प्रधानमंत्री की होती है। राज्य का समस्त शासन राज्यपाल के नाम पर चलता है, लेकिन राज्य का वास्तविक जो प्रधान होता है वो वो क्या होता है, कौन होता है, मुख्यमंत्री होता है। मुख्यमंत्री विधानसभा में बहुमत प्राप्त दल का नेता होता है तथा वो विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, न कि राज्यपाल के प्रति। वो विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, न कि राज्यपाल के प्रति। अतः मुख्यमंत्री की स्थिति निम्नलिखित बातों पर निर्भर करती है। बातें कौन सी देखें। संघ में यदि उसी दल की सरकार है जो राज्य में सत्तारूढ़ है तो मुख्यमंत्री की स्थिति इस बात पर निर्भर करती है वह शासक दल की स्थिति क्या है। यदि संघ में शासक दल की स्थिति कमजोर है तो मुख्यमंत्री की स्थिति शक्तिशाली हो जाती है। यदि मुख्यमंत्री उस दल का नेता है जिसे विधानसभा में स्पष्ट बहुमत प्राप्त है, पर उसकी स्थिति उस मुख्यमंत्री की स्थिति से शक्तिशाली होगी जो मिले जुले दलों के मंत्रिमंडल का नेता होता है। मुख्यमंत्री की स्थिति को राज्यपाल वो उसके स्वयं के व्यक्तित्व के अनुसार भी देखा जा सकता है। यदि राज्यपाल कमजोर व्यक्तित्व वाला है तो मुख्यमंत्री की स्थिति और मजबूत हो जाती है, लेकिन यदि राज्यपाल का व्यक्तित्व प्रभावशाली है तो उसे अपने हर एक फैसले पर संवैधानिक मर्यादा को देखना पड़ता है। मुख्यमंत्री के और भी अन्य कार्य को देखें तो राज्य में शांति व्यवस्था और विकास के लिए योजनाएं एवं कार्यक्रमों की रूपरेखा तैयार करना, राज्य विधानसभा का सत्र बुलाना, राज्यपाल का भाषण तैयार करवाना, राज्यपाल एवं मंत्रिपरिषद के मध्य संपर्क सूत्र का काम करना, केंद्र एवं विभिन्न अभिकरणों से संधि एवं समझौता करना, राज्य की जनता से संपर्क स्थापित करना, राज्य प्रशासन से संपर्क स्थापित करना एवं नेतृत्व प्रदान करना, जनता की शिकायतों को सुनना, उनकी समस्याओं का निराकरण करना। राज्य विधानसभा में जो है विपक्ष द्वारा पूछे गए प्रश्नों का जवाब देना, सरकार तथा मंत्रिपरिषद का पक्ष स्पष्ट करना। वर्तमान में जो है अशोक गहलोत राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में कार्यभार संभाले हुए हैं। इनका जो कार्यभार इन्होंने जो है सत्रह दिसंबर 2018 को शपथ ली थी। ठीक है, ये पच्चीसवें मुख्यमंत्री एवं व्यक्ति व्यक्ति रूप से जो है व्यक्ति के रूप से तेरहवें हैं, बल्कि जो है मुख्यमंत्री के रूप में बात करें पद के रूप में तो पच्चीसवें मुख्यमंत्री और व्यक्ति के रूप में तेरहवें हैं, तो पूछा जा सकता है। राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री हुए सात अप्रैल उन्नीस सौ उनपचास। वी एस वेंकटाचार्य आई सी एस अधिकारी थे जिन्हें केंद्र सरकार ने जो है मुख्यमंत्री नियुक्त किया था, वी एस वेंकटाचार्य। ठीक है, और भी बात देख लें मुख्यमंत्री के संदर्भ में। राज्य के जो तीन मनोनीत मुख्यमंत्री हुए, तीन, हीरालाल शास्त्री, वी एस वेंकटाचार्य, जयनारायण व्यास। व्यास तीन हो गए, जयनारायण जी व्यास हो गए। अब देखते हैं राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री। राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री की बात करें, टीकाराम पालीवाल तीन मार्च उन्नीस सौ बावन। टीकाराम पालीवाल तीन मार्च उन्नीस सौ बावन को निर्वाचित होते हैं। प्रथम निर्वाचित टीकाराम पालीवाल, याद रखना मनोनीत अलग है, टीकाराम पालीवाल जो है ये निर्वाचित हैं। टीकाराम पालीवाल तीन मार्च उन्नीस सौ बावन को बनते हैं। जयनारायण व्यास मनोनीत एवं निर्वाचित होने वाले एकमात्र मुख्यमंत्री थे। जयनारायण व्यास जो है मनोनीत भी हुए और निर्वाचित भी हुए। मोहनलाल सुखाड़िया अभी तक जो है सर्वाधिक लंबी अवधि एवं लगातार चार बार चार बार जो है राज्य के मुख्यमंत्री रहे। राजस्थान के सबसे युवा मुख्यमंत्री भी उस वक्त वहीं थे।
चार बार कब कब बने वो देखते हैं। तेरह नवंबर उन्नीस सौ चौपन से जो है ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक रहे। फिर सेकंड बार बने ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन से ग्यारह मार्च उन्नीस सौ बासठ तक रहे। फिर तीसरी बार बारह मार्च उन्नीस सौ बासठ से वो तेरह मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक रहे और जो चौथी बार बने छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ से नौ जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर तक रहे। राज्य के पहले वो एकमात्र अल्पसंख्यक मुख्यमंत्री हुए बरकतुल्ला खान जोधपुर से हैं, ठीक है। राज्य के पहले एकमात्र अल्पसंख्यक मुख्यमंत्री रहे बरकतुल्ला खान। राज्य के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री, गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री रहे जो कांग्रेसी नहीं थे, भैरव सिंह शेखावत वर्ष जो है 1977 में बने, ये सीकर से थे। राज्य के अनुसूचित जाति से बने प्रथम मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति से बने जगन्नाथ पहाड़िया भरतपुर से संबंधित है, जगन्नाथ पहाड़िया भरतपुर से। राज्य के सबसे कम अवधि के मुख्यमंत्री हीरालाल देवपुरा सोलह दिन रहे मात्र। कितने दिन? सोलह दिन रहे, सबसे कम अवधि के सोलह दिन रहे हीरापुरा, हीरालाल देवपुरा। हरिदेव जोशी जो है तीन बार राज्य के मुख्यमंत्री बने, लेकिन कभी पाँच वर्ष का कार्यकाल इन्होंने पूर्ण नहीं किया। हरिदेव जी जोशी तीन बार मुख्यमंत्री बने, कितनी बार? तीन बार बने, लेकिन एक बार भी जो है पाँच वर्ष का कार्यकाल पूर्ण नहीं कर पाए। पहली बार बने 1973 से 77, सेकंड बार बने 1985 से 88 और तीसरी बार बने 1989 से 90 तक बने। राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री की बात करें, प्रथम महिला मुख्यमंत्री यही बने प्रथम क्या श्रीमती वसुंधरा राजे 2003 से बनते और इनका क्षेत्र है वो झालरापाटन है। अभी तक पांच बार विधानसभा में विश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया। विश्वास प्रस्ताव पांच बार विधानसभा में लाया गया है। उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ नब्बे में दो बार हो गया, 1993, 2009, 2020। उन्नीस सौ नब्बे में दो बार, उन्नीस सौ तिरानवे में, फिर 2009 में, फिर 2020 में लाया गया विश्वास प्रस्ताव। राजस्थान में अभी तक चार व्यक्तियों ने तीन या तीन से अधिक बार जो मुख्यमंत्री पद संभाला, तीन या तीन से अधिक बार। तो मोहनलाल जी सुखाड़िया जो है चार बार, हरिदेव जोशी तीन बार, भैरव सिंह शेखावत तीन बार, अशोक गहलोत जी तीन बार, ठीक है। तो मोहनलाल सुखाड़िया चार बार, हरिदेव जोशी तीन बार, भैरव सिंह शेखावत तीन बार, अशोक गहलोत तीन बार। राज्य के प्रथम मध्यावधि चुनाव जो है वर्ष 1980 में हुए थे, जब छठी विधानसभा पाँच वर्ष से पहले ही भंग कर दी गई थी। मध्यावधि चुनाव हुए थे 1980 में। छठी जो विधानसभा थी वो पाँच वर्ष से पहले ही क्या कर दी थी, भंग कर दी गई थी। पांचवी विधानसभा की अवधि जो है पाँच वर्ष से अधिक, जो पांचवी विधानसभा की अवधि जो है पाँच वर्ष से अधिक हुई थी। छठी तो पाँच वर्ष से कम कर दी गई थी, पाँच वर्ष से पहले भंग कर दी गई थी। जो पांचवी हुई थी वो पाँच वर्ष से ज़्यादा हो गई थी, कारण था आपातकालीन के दौरान बढ़ाई गई थी। एकमात्र विधानसभा थी जिसकी अवधि पाँच वर्ष से अधिक थी, यही एकमात्र विधानसभा उस वक्त थी जिसकी अवधि पाँच वर्ष से अधिक थी। हरिदेव जोशी जो है एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री जो विधानसभा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। हरिदेव जी जोशी साहब जो है ये विधानसभा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं, विधानसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं हरिदेव जोशी जी।
बरकतुल्ला खान एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री थे जिनका निधन जो है पद पर रहते हुए हुआ, पद पर रहते हुआ हुआ बरकतुल्ला खान का। हरिदेव जोशी, भैरों सिंह शेखावत, वसुंधरा राजे तीन ऐसे मुख्यमंत्री थे जो राजस्थान विधानसभा में विपक्ष के नेता नेता भी रह चुके हैं ना। हरिदेव जोशी जी, भैरों सिंह शेखावत, वसुंधरा राजे तीनों भी जो है विधानसभा में विपक्ष के नेता भी रह चुके हैं। अब देखिएगा, एक, एक वीडियो देख लें, इसमें सभी चीज़ें दे रखी है, जिनका कार्यकाल दे रखा है, एक बार देख लेते हैं। मुख्यमंत्री की बात कर लेते हैं। हीरालाल शास्त्री जी, फिर सी एच वेंकटाचार्य है, सी एस वेंकटाचार्य छः जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन से पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन तक रहे। केंद्र सरकार द्वारा ये नियुक्त किए गए थे, आई सी एस अधिकारी थे। जयनारायण व्यास जोधपुर से हैं, ये छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से तीन मार्च उन्नीस सौ बावन तक बनते हैं, ये नियुक्त किए गए। टीकाराम पालीवाल दौसा से हैं, तीन मार्च उन्नीस सौ बावन से इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ बावन तक बनते हैं, ये ये प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री हैं। जयनारायण व्यास जी जो है अब जो है मनोनीत एवं निर्वाचित दोनों हैं, पहले नियुक्त हो चुके। एक नवंबर उन्नीस सौ बावन से बारह नवंबर उन्नीस सौ चौवन तक जो है मनोनीत एवं निर्वाचित दोनों रहे। ये मोहनलाल सुखाड़िया जी उदयपुर से हैं। मोहनलाल सुखाड़िया पहली बार तेरह नवंबर उन्नीस सौ चौपन से ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक बनते हैं। उसके बाद मोहनलाल सुखाड़िया सेकंड बार जो है ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन से ग्यारह मार्च उन्नीस सौ बासठ तक बनते हैं। तीसरी बार जो बनते हैं बारह मार्च उन्नीस सौ बासठ से तेरह मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक बनते हैं। चौथी बार जो बनते हैं छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ से नौ जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर तक बनते हैं। फिर फिर आगे बात करें बरकतुल्ला खान। बरकतुल्ला खान जो है इनके बात करें नौ जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर से ये ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिहत्तर तक रहते हैं। ये भारत पाक युद्ध नाइनटीन सेवेंटी वन हुआ था, इस, इस कार्यकाल के दौरान जो है इनका निधन हो जाता है, इनकी मृत्यु हो जाती है। हरिदेव जोशी ये बांसवाड़ा से थे, ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिहत्तर से जो है उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ सतहत्तर तक आपातकाल लागू हो गया था इनके काल में, ठीक है। इन कारण ये जो कम टाइम के लिए बने थे। ये ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिहत्तर से उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ सतहत्तर तक रहे थे ये, ठीक है। आपातकाल लागू हुआ था। भैरव सिंह शेखावत जो सीकर से थे, ये बाईस जून उन्नीस सौ सतहत्तर से सोलह फरवरी उन्नीस सौ अस्सी तक रहे। ये पहले गौर कांग्रेस जो गैर कांग्रेसी है ना मुख्यमंत्री रहे थे। जगन्नाथ पहाड़िया छः जून उन्नीस सौ अस्सी से तेरह जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी तक रहे, पहले अनुसूचित जाति के मुख्यमंत्री रहे ये। शिवचरण माथुर, शिवचरण जी माथुर चौदह जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी से तेईस फरवरी उन्नीस सौ पिचासी तक। हीरालाल देवपुरा, हीरालाल जी देवपुरा, ठीक है, ये सबसे कम अवधि के रहे। हीरालाल देवपुरा तेईस फरवरी उन्नीस सौ पिचासी से दस मार्च उन्नीस सौ पिचासी तक रहे, सबसे कम मात्र सोलह दिन की। हरिदेव जोशी हरिदेव जोशी दस मार्च उन्नीस सौ पिचासी से बीस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी तक रहे, दूसरी बार मुख्यमंत्री बने यहाँ। शिव शिवचरण माथुर भी यहाँ दूसरी बार मुख्यमंत्री बनते हैं, बीस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी से चार दिसंबर उन्नीस सौ उन्नबे तक दूसरी बार बनते हैं। हरिदेव जोशी जो यहाँ तीसरी बार बनते हैं, चार दिसंबर चार दिसंबर उन्नीस सौ उन्नबे से चार मार्च उन्नीस सौ नब्बे तक तीसरी बार बनते हैं। भैरव सिंह शेखावत यहाँ दूसरी बार बनते हैं, चार मार्च उन्नीस सौ नब्बे से पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बावन तक दूसरी बार बनते हैं। फिर भैरव सिंह शेखावत भैरव सिंह शेखावत तीसरी बार बनते हैं, चार दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे से एक दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे तक ये तीसरी बार बनते हैं, तीसरी बार बनते हैं भैरव सिंह जी भैरव सिंह जी शेखावत की बात करें। अशोक जी गहलोत, अशोक गहलोत इनका जो विधानसभा क्षेत्र है वो जोधपुर है, ठीक है। एक दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे से आठ दिसंबर दो हज़ार तीन तक ये पहले पहली बार मुख्यमंत्री बनते हैं। वसुंधरा राजे झालरापाटन है, ठीक है। आठ दिसंबर दो हज़ार तीन से अशोक जी गहलोत विधानसभा क्षेत्र सरदारपुरा है, ठीक है। वसुंधरा राजे सिंधिया जो है झालरापाटन से आठ दिसंबर 2003 से तेरह दिसंबर 2008 तक बने, पहली महिला मुख्यमंत्री बने ये, ठीक है। अशोक गहलोत तेरह दिसंबर 2008 से तेरह दिसंबर 2013 तक दूसरी बार बनते हैं। वसुंधरा राजे सिंधिया फिर दूसरी बार बनते हैं, तेरह दिसंबर 2013 से सोलह दिसंबर 2017 तक दूसरी बार। फिर तीसरी बार अशोक जी गहलोत बनते हैं, सत्रह दिसंबर 2018 से अभी अशोक जी गहलोत ही हैं। कुछ बातें और देखते हैं। उप मुख्यमंत्री बने, उप मुख्यमंत्री की बात कर लें, टीकाराम पालीवाल जो है ये पार्टी कांग्रेस से ही है और इन्होंने जो है ये इनके कार्यकाल रहा उप मुख्यमंत्री के तौर पर देखें तो एक नवंबर उन्नीस सौ बावन से तेरह नवंबर उन्नीस सौ चौपन के बीच ये उप मुख्यमंत्री रहे। उस समय मुख्यमंत्री थे जयनारायण व्यास। हरिशंकर भाभड़ा ये भाजपा से थे और चार दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे से तीस नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे तक ये उप मुख्यमंत्री रहे। भैरव सिंह जी शेखावत इस समय जो है मुख्यमंत्री थे। बनवारी लाल बैरवा कांग्रेस से हैं ये, उन्नीस मई दो हज़ार दो से चार दिसंबर दो हज़ार तीन तक जो है ये मुख्यमंत्री, ये उप मुख्यमंत्री रहे सॉरी, और मुख्यमंत्री इस समय अशोक जी गहलोत थे। कमला बेनीवाल ये कांग्रेस से हैं, बारह जनवरी दो हज़ार तीन से चार दिसंबर दो हज़ार तीन तक उप मुख्यमंत्री रही कमला बेनीवाल और मुख्यमंत्री जी रहे अशोक जी गहलोत। सचिन पायलट सत्रह दिसंबर 2018 से बनते हैं और चौदह जुलाई 2020 तक रहते हैं उप मुख्यमंत्री अशोक जी। और मुख्यमंत्री जी कौन है? अशोक जी गहलोत। तो ये थी जानकारी मुख्यमंत्री के बारे में। कैसे लगी आप लोग ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, अच्छा लगे तो। नमस्कार।